दोस्तों, Dainik Education TV में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज एक बहुत ब्रेकिंग न्यूज आया है। जितने भी टेलीविजन मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, उसके साथ साथ जितने भी न्यूज चैनल है, यही चीज बता रहे, गवर्नमेंट प्रेशर में आके इस विंटर सेशन जो ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को खत्म होने वाला है, गवर्नमेंट प्रेशर में आके जो बैंक प्राइवेटाइजेशन बिल है उस बिल को होल्ड में रख सकते हैं दोस्तों। हाँ, गवर्नमेंट दबाव में आके इस बिल को होल्ड में रख सकता है, ऐसा ही न्यूज आ रहे हैं सारे न्यूज चैनल से। आइए दोस्तों, आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं। लेकिन टॉपिक शुरू करने से पहले अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ साथ Dainik Education TV को सपोर्ट कीजिए। दोस्तों, एक बड़ी न्यूज आ रही है दोस्तों, जितने भी प्रिंट मीडिया है उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और social media, bill to privatise second state owned bank unlikely in this session, means government दबाव में आ चुका है और आज सेकेंड डे स्ट्राइक है और गवर्नमेंट होल्ड कर सकता है इस प्राइवेटाइजेशन बिल को। आप लोग भगवान से दुआ कीजिए गवर्नमेंट दबाव में आके इस बिल को होल्ड में होल्ड में रख, रख देंगे, क्योंकि दोस्तों इसमें दो चीज आ रहे हैं। क्योंकि गवर्नमेंट पहले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से एक बार फाइनल डिस्कशन करना चाहते, उसके बाद एक डिसीजन लेगा बिल जो राज्यसभा में पेश होगा कि नहीं होगा। क्योंकि लोकसभा में दोस्तों अभी थोड़ी दिन बाकी बा, बची हुई है विंटर सेशन एंड होने पे, क्योंकि ट्वेंटी थर्ड दिसंबर जो विंटर सेशन है लोकसभा में ये खत्म हो जाएगा। तो गवर्नमेंट सोच रहा है, government is likely to hold decision with Reserve Bank of India before a final decision is taken on the bill to privatise two public sector bank. एक अच्छा न्यूज आ रहे है, आप लोग भगवान से दुआ कीजिए जो बिल है ये गवर्नमेंट प्रेशर में आके होल्ड होल्ड करते, क्योंकि दोस्तों अगर ये बिल पेश हो गया हमारे लोकसभा में तो बहुत कुछ घट सकता है। रिटायरीज को पेंशन नहीं मिल सकता है, फैमिली पेंशनर को पेंशन नहीं मिलेगा, उसके साथ साथ जो पब्लिक सेक्टर बैंक जो प्राइवेट होने होने वाला है उस पब्लिक सेक्टर बैंक में जितने भी ग्राहक है उसका भी बहुत प्रॉब्लम होने वाला है। उसके साथ साथ जो वर्किंग एम्प्लॉय है उसका भी बहुत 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 प्रॉब्लम होगा। तो यही था दोस्तों, आज एक न्यूज आए थे, सोचा आपके साथ हम शेयर कर ले। प्लीज मेरा चैनल को सपोर्ट कीजिए और Dainik Education TV के साथ जुड़े रहिए। Thank you so much.